Everyone, what's up? I hope you are doing well. I am Prithvi and first of all स्वतंत्रता दिवस की सभी को शुभकामनाएं। सो आज हम डिस्कस करेंगे Wavell Yojna के बारे में या Wavell Plan के बारे में। इससे पहले वाले लेक्चर में हमने डिस्कस किया था आज़ाद हिंद फौज के बारे में। तो चलिए अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। अभी भी ब्रिटेन में इलेक्शन नहीं हुए थे और ब्रिटेन का जो प्रधानमंत्री था वो विंस्टन चर्चिल था, लेकिन भारत का वाइसराय बदल चुका था। लिनलिथगो के बाद भारत का वाइसराय बनकर आता है वेवेल, और ये वो दौर होता है जब सेकंड वर्ल्ड वार लगभग समाप्ति की ओर होता है। बट अभी भी जापान का भारत पर अटैक का जो खतरा है वो बना हुआ होता है, और साथ ही क्विट इंडिया मूवमेंट 1942 के तहत भारत में जो क्रांतिकारी गतिविधियां थी वो बढ़ गई थी। तो अभी अंग्रेज़ों का भारत में सर्वाइव करना थोड़ा कठिन हो गया था, थोड़ा मुश्किल हो गया था। और साथ ही साथ विंस्टन चर्चिल इंटरनेशनली प्रेशर बनाया जा रहा था कि आप कैसे भी करके भारत के साथ संबंधों को सुधारिए, आप कैसे भी करके जो है भारत के लीडरों के साथ जो है संबंधों को, को अच्छा कीजिए। तो विंस्टन चर्चिल क्या करते हैं कि जो भारत का वाइसराय होता है वेवेल, उसको अपने पास बुलाते हैं और आपस में डिस्कस करते हैं कि हमें एक ऐसा प्लान बनाना है, एक ऐसी योजना बनानी है जिसके तहत हम भारत के सभी लीडरों के साथ डिस्कशन कर सकें, उन्हें मना सकें, ठीक है, उन्हें सेटिस्फेक्शन प्रदान कर सकें, उन्हें संतुष्ट कर सकें। तो फिर जो है Wavell Yojna तैयार होती है। इसका नाम वेवेल इसलिए पड़ता है क्योंकि उस समय भारत का वाइसराय वेवेल था। तो फिर वेवेल जो है इस प्लान को लेकर ब्रिटेन से भारत जाता है, तो इसका नाम जो है फिर Wavell Yojna पड़ जाता है। और 14 जून 1945 को वेवेल इस प्लान को जो है पब्लिक के सामने रखता है, या मैं कहूँ सार्वजनिक कर देता है। मतलब 1 जून 1945 को Wavell Plan जो है सार्वजनिक कर दी जाती है। और उसमें जो राज्य सचिव थे उसका नाम था L S Amery. L S Amery जो है Wavell Plan की घोषणा कर देता है कि हम जो है भारत के में सुधारों से रिलेटेड एक प्लान लाए, एक योजना लाए हैं जिसे 14 जून 1945 को सार्वजनिक कर दिया जाएगा। सो अब डिस्कस करते हैं कि जो Wavell Plan था या Wavell Yojna थी उसमें क्या-क्या प्रोविज़न ऐड किए गए थे। तो इसमें क्या था कि जो गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी, जो कार्यकारिणी परिषद थी उसमें जो भारत के सभी राजनीतिक दल थे उनको शामिल किया जाएगा। मतलब जैसा कि आज आप देखते हो कि प्रधानमंत्री होता है, ठीक है, प्रधानमंत्री के पीछे जो काम करता है वो पीएमओ ऑफिस करता है, प्रधानमंत्री ऑफिस काम करता है। तो सेम यही सीन उसमें था कि उसमें जो गवर्नर जनरल या वाइसराय होता था, ठीक है, उसकी एक कार्यकारिणी परिषद होती थी, उसके में बहुत सारे सदस्य होते थे, ठीक है। तो अब क्या था कि उसमें आधे सदस्य ब्रिटेन के होते थे और कुछ सदस्य भारतीय होते थे। लेकिन अब इसमें क्या किया गया है कि अब पूरे भारतीय जो राजनीतिक दल हैं, ठीक है, उनको इस कार्यकारिणी में या कार्यकारिणी परिषद में शामिल किया जाएगा। और इस, इसके जो सभी सदस्य होंगे, मतलब गवर्नर जनरल की जो कार्यकारिणी परिषद है, ठीक है, उसमें सभी सदस्य जो होंगे अब भारतीय ही होंगे, लेकिन दो पर्सन को छोड़कर। पहला भारत का वाइसराय केवल ब्रिटिश होगा, अंग्रेज होगा, और भारत का कमांडर, कमांडर मीन्स भारत का सेनापति या सेना नायक जो होगा वो अंग्रेज ही होगा, ठीक है। और इसमें क्या किया गया है कि जो जितने भी भारत के डिपार्टमेंट थे, जितने भी विभाग थे, उनमें जो अधिकारी होंगे वो भारतीय ही होंगे, केवल एक डिपार्टमेंट को छोड़ के, वो था डिफेंस, डिफेंस जो डिपार्टमेंट था उसको अभी भी अंग्रेजों ने अपने हाथ में रखा और इसमें कोई भारतीय जो है शामिल नहीं किया गया। जबकि जैसे कि विदेशी विभाग हो गया, ठीक है, उसका प्रभारी भी भारतीय होगा, बाकी जितने भी डिपार्टमेंट थे उसमें भारतीयों को शामिल कर दिया गया। इस कार्यकारिणी परिषद में हिंदुओं और मुस्लिमों की संख्या बराबर रखी गई। मतलब जो मुस्लिम लीग थी, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग और इंटरनेशनल, सॉरी इंटरनेशनल बोल रहा हूँ, इंडियन नेशनल कांग्रेस थी, ठीक है, इनके सदस्य जो वाइसराय की कार्यकारिणी परिषद है उसमें बराबर होंगे। मतलब उन कोई जैसे कि कांग्रेस के ज़्यादा या मुस्लिम के कम, ऐसा कुछ नहीं होगा, दोनों के बराबर होंगे। और ये जो वाइसराय की कार्यकारिणी परिषद है ना, एक राष्ट्रीय अंतरिम सरकार के जैसे काम करेगी, मतलब एक राष्ट्र की सरकार की तरह जो है काम करेगी। और अभी भी जो वीटो था ना, वो वीटो का अधिकार समाप्त नहीं किया गया। वीटो का अधिकार वाइसराय के पास होता था और वाइसराय के इस अधिकार को समाप्त नहीं किया गया। बस इसमें इतना मेंशन किया गया कि जो वीटो है उसका यूज़ वाइसराय तब करेगा जब इसकी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत हो या कुछ ऐसा मैटर है जिसमें जो है वीटो लगाना ज़रूरी है। वीटो होता है निषेधाज्ञा, मतलब कुछ कोई एक ऐसा प्रस्ताव है, ठीक है, अगर वो पसंद नहीं है या वो, वो जो है कुछ गलत लगता है उसमें, तो उसमें वीटो की जाती है, मतलब उसे ख़त्म कर दिया जाता है, उसे रोक दिया जाता है। तो वीटो का अधिकार भी अभी समाप्त अभी समाप्त नहीं किया गया था। ब्रिटेन के साथ जो व्यापारिक को हित थे, आपको पता है कि ब्रिटिश ब्रिटिश जो है भारत से के व्यापार कर रहे थे, तो अब ब्रिटेनों के लिए, सॉरी ब्रिटेनों के लिए नहीं, ब्रिटिशों के लिए जो अपने व्यापारिक हितों को सुरक्षित करना भी इम्पोर्टेंट था, तो इसके लिए भी एक अधिकारी चुना गया कि इसमें जो है व्यापारिक, सॉरी ब्रिटेन के व्यापारिक हितों को सुरक्षित करने के लिए एक उच्चायुक्त नियुक्त की होगा। और इस योजना में मेंशन किया गया है कि जो भारत छोड़ो आंदोलन था 1942, उसके तहत जितने भी भारत के लीडर गिरफ्तार किए गए हैं उनको छोड़ दिया जाएगा। जबकि अंग्रेज़ों की कोर्ट में जो है भारतीय जो वकील थे, जैसे जवाहरलाल लाल नेहरू वगैरह जो थे, उनके द्वारा बहुत अच्छी वकालत की गई थी। मतलब उन्होंने पूरी कंडीशन, उन्होंने पूरा पूरा माहौल जो है बना दिया था भारतीयों को छोड़ने का। बट Wavell Plan में भी ये मेंशन कर दिया गया था कि अगर Wavell Plan एक्सेप्ट हो जाती है तो हम जितने भी भारतीय लीडर जो गिरफ्तार किए गए हैं उनको छोड़ देंगे। <clears throat> और साथ ही साथ इसमें मेंशन किया गया कि जो युद्ध के बाद <clears throat> जैसे सेकंड वर्ल्ड वार ख़त्म होता है उसके बाद भारतीयों को अपना संविधान बनाने का जो अवसर दिया जाएगा। और इन सब प्रोविज़न को जितने भी जो Wavell Plan है, हमारी Wavell Yojna है, उसको 25 जून 1945 को शिमला में एक मीटिंग होगी, एक सर्वदलीय सम्मेलन होगा जिसमें इस प्लान पर डिस्कशन होगा। <clears throat> तो अंग्रेज़ों ने कह दिया भारतीय लीडर से कि आ जाना हवेली पे, तो सभी राजनीतिक दल के लीडर जो है इसमें शामिल होते हैं। तो यहाँ पर सारा Wavell Plan पर डिस्कशन होता है। वहीं पर फिर मुस्लिम लीग जो है कुछ सुधार रखती है कि जो भारत, जो वाइसराय की कार्यकारिणी परिषद है उसमें जितने भी मुस्लिम ऐड होंगे सॉरी गाइस, थोड़ा इमरजेंसी काम था, उसके लिए जाना पड़ा। सो, हम कहा थे कि जो मुस्लिम लीग थी उसने कुछ अपने अपने सुधार रखे कि इसमें जो Wavell Plan है उसमें क्या सुधार होना चाहिए। तो मुस्लिम लीग ने रखा कि जो भी वायसराय की कार्यकारिणी परिषद में सदस्य, जो मुस्लिम सदस्य चुने जाएंगे वो केवल मुस्लिम लीग से ही चुने जाएंगे। मतलब कोई भी मुस्लिम मुस्लिम जो सदस्य है वो मुस्लिम लीग से बाहर का नहीं चुना जाएगा। मान लो कि कांग्रेस में कोई मुस्लिम सदस्य है, ठीक है, तो वो जो है वायसराय की कार्यकारिणी परिषद में नहीं चुना जाएगा। जितने भी मुस्लिम होंगे, मुस्लिम सदस्य होंगे वायसराय की कार्यकारिणी परिषद में, वो सीधे मुस्लिम लीग से चुने जाएंगे। और उन्होंने कहा कि जो अल्पसंख्यक वर्ग हैं, जैसे अनुसूचित जातियाँ, ईसाई, सिख वगैरह हैं, उनकी सीटें कम से कम हो और मुस्लिम मुस्लिम लीग की सीटें सीटें जो है लगभग एक थर्ड तो होनी ही चाहिए। और वहीं पर जो महात्मा गांधी थे उन्होंने तो इस इस योजना को सीधे रिजेक्ट कर दिया कि उन्होंने कहा आप जो एक कास्टिज्म के आधार पर सीटें बांट रहे हो, मतलब जाति के आधार पर जो सीटें बांट रहे हैं वे हमें बिल्कुल भी स्वीकार नहीं हैं। और वहीं पर कांग्रेस भी इसे रिजेक्ट कर देती है कि ये इसमें जो है वो सांप्रदायिकता को बढ़ावा दिया गया है कि जैसे कांग्रेस से कांग्रेस से केवल हिंदू ही जाएंगे, क्योंकि कांग्रेस ने यहाँ पर अपना मत रखा कि कांग्रेस में हर तबके का, हर समुदाय का लीडर है और कांग्रेस अपनी इच्छा से जिसको चाहे उसको भेज सकती है। तो जो मुस्लिम लीग ने रखा था कि केवल मुस्लिम लीग जो मुस्लिम जो है वो मुस्लिम लीग से चुने जाएंगे, इस पर कांग्रेस ने अपनी आपत्ति जाहिर कर दी। तो इस तरह से पूरी डिबेट चलती है Wavell Yojna पर। और फाइनली 25 जून को Wavell जो प्लान है उस पर सहमति नहीं बनती शिमला में, और सांप्रदायिक खींचतान की वजह से कि जो वेवेल प्रस्ताव है वो समाप्त हो जाता है। वहीं पर जुलाई महीने में ही ब्रिटेन में इलेक्शन होते हैं, तो कंजर्वेटिव पार्टी की तरफ से विंस्टन चर्चिल थे और लेबर पार्टी की तरफ से क्लीमेंट एटली थे। तो जो क्लीमेंट एटली की जो पार्टी थी, जो लेबर पार्टी थी, वो भारतीयों को जल्द से जल्द स्वतंत्रता देने के फेवर में थी। तो जब इलेक्शन होते हैं, आम चुनाव होते हैं, तो उसमें लेबर पार्टी जीत कर आती है। क्लीमेंट एटली ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बनते हैं और फिर क्लीमेंट एटली या लेबर पार्टी की की सरकार की तरफ से भारत में कैबिनेट मिशन भेजा जाता है, जिसके बारे में हम अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। सो इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।